हलो दोस्तो राम राम कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ आप लो काफी अच्छे होंगे स्वस्त होंगे मस्त होंगे तो हे फ्रेंड्स देखिए आज मैं बनाने जा रही हूँ सूरन की सबजी जो बहुत ही तेश्टी लगता है चाहे आप उसे रोटी के साथ खाएं पूरी के साथ खाएं चावल के साथ खाएं लेकिन हम खाने वाले हैं चावल के साथ आप लोग बताईगा कि आप लोग को सू हमारे चैनल को प्लीज लाइक और कमेंट और शविस्क्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए हम सुरू करते हैं तो फ्रेंड्स देखिए जरसो का तेल हमने ले लिया है इस तरह मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसको इसके छीलिकों को देखिए उतारेंगे इस तरह करते हम पूरे चिल के उतार लेंगे फ्रेंड्स इसको पसुल से काड़ते हैं पसुल से बहुत ही इजी तरीके से कट जाता है यह देखिए थोड़ा सा भी नहीं रखना है ना तो खराब हो जावी सब्ची भी देखिए इस बहुत है अच्छे से कुरे चिल के उतार लेने हैं इस कुरे को ऐसे से शेप में काट लेने हैं पहले फिर देखिए बहुत एजी तरीके से उतार जा रहा है चिल का कि देखिए फ्रेंड तो फ्रेंड में सारे चिल के उतालती हैं सब्जी के यह देखिए अब आप इसे अपने साइज के हिसाब से कटिंग कर दीजिए यह देखिए ऐसे फोड़ा बड़ा रखिएगा कि कूकर में इसे एक सीती लगाएंगे दोस्ते बहुत जादा टेश्टी लगता है खाने में और हम लोग यह गाह में तो दसहरा के तीन दिपाले के तीन यह बनता ही बनता है क्यों बनता है मुझे इसा कारण पता नहीं है लेकिन दसहरा और दिपाली के तीन बनता ही बनता है मामी लोग पहले से खरीड लेती है क्योंकि पुर्ष्टाय महुत महँआ हो जाता है कि मेरा हाफ केजी सूरल है प्रेंट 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 इस पार हमको एक वाद पानी में इसका मदम अच्छे से धो लेंगे जिस जो भी इसमें मीट्टी उटी होगा गण्ड़ी निकल जाएगे तो बहुत है अच्छे पानी से को साफ करईना है कज इसने हम बनाने के लिए से सह से पहले कूकर तो यह देखे कूकर है हमारे पास इसमें पहले दाल देगे पानी तोड़ा से पानी डालना है और इसको बहुत भी अच्छे से धोल लिया है। चल्दा पाई ने के रोटी जहां मच्छे से और इसमें डाल विए कुकर में डाल दीजेए कि प्रेंड्स यह बनने बिल्कुल भी समय लगता है जो भी समय लगता है शिनने और काटने में लगता है आए यह देख़े अब मैं थोड़ी सी डालूंगी हल्डी पाडर देखें मेरे हाथों में निम्बू है इसको मिस्री डालते हैं कि कभी क्या होता है सुरंज होता है पोड़ता है मुंग को जलन लहर टाइप होती है जीव में उसे बचने के लिए हम यह डालेंगे यह दिप्रेंड्स में आतर निम्बूं का यूच कीजिए यदि में के पास निम्बू नहीं है तो आप ऐस्के जीक्लान इसको और पोड़ता है तो आँक्त और ब हैसे दीचिसर देल दन सकते ही अगर वह वह बहुंस PHP 2 ga यह टाल की फैसे इसमें साधे और फ्रेंड इसको हमें एक सीटी लगा देंगे एक सीटी ज़गा देंगे तब तब हम पने मर्शाला तयार कर लेके त्बक्रा पनाया टीषे में आधे मेत्चैने exists.. और यो यह जये में मुझें तो यह दिर्ची काली मेर इसके लेका आपावडर। यह थे पत्टाम्रा .. ये तेज पत्ता ये देखी तो प्याज लिया है हमने ये टेमाटर है और ये धनिया पत्ता है बस इतना ही मसाला डालेंगे फ्रिंट्स मेरा कूकर सीटी दे चुका है तो मैं इसको गैस को आफ कर देती हूं और फ्रिंट्स मैं थोड़ा सा अद्रफ लूँगी मसाले कंप्रीट यहां देखिए एक लश्ण है ठीक है यह सारे मसाले हमारे रहेंगे इसमें थोड़ा सा अद्रफ लूँगी है ना देख सकते हैं आप यह हमारा मशाला है कुकर धकन थंड़ा होता है तब तक मैं था मसाला रेटी कर लेती फट से तो काई देखिए हम जार में सारे मसाले डाल देंगे यह देखिए यह दो मिर्च हम रखेंगे फोड़न देंगे इसका है जार मसाला डाल दिया हमने अध्रक फ्रेंड्स थोड़ा हम पूंच लेंगे तो किस तरह नहीं पीसा आता रहे है अच्छे से ऐसे करके रालेंगे तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरे हाथ में लसुन है लसुन की माता था ज्यादा रहेगी देख लिया अध्रक लशू रेड मिर्च धनिया पावडर और यह जीरा और यह काली विर्च इतने अगरा मसाला तो फ्रेंड्स देखिए मेरा मसाला रेडी हो चुका है पिस चुका है अब मैं इसमें ले लूंगी थोड़ी सी रेड का समीरी मिर्च ली है जिससे की सब्लीम बहुत प्यारा कलर आता है तो गाया हुम गडाई चाहेंगे यह देखे तो फ्रेंड्स मेरा कडाई में देखिए तेल गरम हो रहा है जब तक तेल गरम हो रहा है प्यास मेरे प्याश के हो चुके है रेवी जब तेल भी हो चुका है करम अब मैं देखिए डाल रहे हैं जीरा डाल दिया तेल पता राल देना है आपको दो रेड़ मिश डाल देना है आपको इसे बार आपको डाल देना है याज अब इसको चला देए प्रेंट से गोर्डिल ब्राउन में तक में इसको चलाती रहेंगी यह बोली चुका है यह बहुती प्यारा कलर आ गया है ब्राउन का पुरा अब मैं इसमें अपने मसाले डाल जोगी यह मेरे मसाले हैं तो पड़ा है वोलिँ जोज़ुआ है एम ज disp़रेगो 8-90 schme से नम्ट जाल डाल क्टेंगी यह ब्रेंट ।ो चलाउना एक मताले है यह खूह भी समीरे शममीर क्रचा के नमक आर जोड़ आले। स्प्रेंच के समीशें टमाटर डालेंगे इसको इत्ताब में में भीज़ेंगे जो तक प्रेंच इधर मेरा मसाला तयार हो रहा है आप देख रहे हैं मेरा मसाला इधर तयार हो रहा है अब तक मैं इधर पूकर से सूरन अपना दिखाल देती हूं तो देखें एक साइड मेरा मसाला मूह जा रहा है एक साइड मेरा यह सूरन है इसे मैं पानी से अदर करने हूं गी तो मसाला मूशा पानी देदे करके इसा और देतक कखाएंगे विसी बहुत ही अचा पर गया है जाजी देखें सूरन को मैं इसमें ऐसे निकाल लेगूं पानी को फेक देना है दोस्तों अब फ्रेंड्स मेरा एक तरफ मसाला पक रहा दूसरी तरफ कडाही में मैं इसको पुली तरफ से ब्राउन कलर का भूंज लूँगी तो मैं दूसरी कडाही चड़ाती हूं दोस्तों तो गाज देखिए आप यह कडाही चड़ा चखेंगे ह और यहां मेरा मर्शाला पक रहा है देखिए तेल छोड़ने लगा है कितना अच्छा कलर आया है दोस्तों तो अब मैं इस कडाही में तेल डालती हूं फ्रेंड पास से देखिए कितना चाच तेल छोड़ा है मसाला यानी की तयात हो चुका है मैं बस जल्दी से ब्राउन कर मैं छोड़ा है कि उसको फूंच लेती हूं एक फ्राई कर लेती है तो दोस्ते फ्रेंड देखें पूरी तरस मेरा तेल पख चुका है गरम हो चुका है हम इसमें डाल रहे हैं कर दालं कर दुए एज़तže मारे मेरे भीस हों में जरब दोस्तों में अब पुरी परकी पुका है मतलब अब आकश्क कि मसाले में डाल देना है अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी आवशकता अनुसार क्योंकि हमें खाना चावल के साथ तो मैं फ़ासा पानी का मातरा जादा डालेंगे कि अच्छे के तयार कर दीजिए अच्छे के अच्छे के पतला नहीं होगा तो जो पूल है ना जो सूनन है यह जाकर गाढ़ा ही हो जागा इसको बहुत ही अच्छे से आराम हो देखे कि तूटे नहीं और बार बार में चलाना है इसको यह देखे लिए बार बार में चलाना है इसके अच्छे कि कलर से बहुत त्यारा आने लगा है यह देखे मेरा अमने इसको ठासा पानी लाल दीजिए और पाहें डालें में चीट पकेगा भी दस मिनट ना इसमें पाहें डाल दिया है इसमें हम इसको निचाल कर इसमें राल देंगे तो थोड़ा और से कलर देंगे और और आने देंगे देखे कलर कितना प्यारा आ रहा है थोड़ा सा और कलर आएगा इसमें कर देखे कि मैं मार्शाला ऐसे देखती है अम इसको खास थाक देती हूं पकेगा माशाला अम मेरा आई खरिये तयाव ही रहा है इसकी तरह कितना प्यारा कला राया है आहा है करद देखी में खिश हो गया हल्का और गुलावी करूंगी तब तक मैं धरत में धनिया पर्चा को कर लेती हूं साफ और इसके काटकर पो लेती है तो गाई देखी तरह से पेलर इसमें बहुत प्यारा चुका है मैंने गैस को कर दिया है और इसको में डाल देंगी मसाले वाले में इसको में डाल दिया है इसको पकेगा चार से पाच मिनट पाम से छे मिनट ही पकेगा दोस्कों इसे नमक मशाले सभी इसके अंदर पेवस हो जाएगा यह देखिए कमसे हम पास मेरे तर पसाओना दी कि को दोस्तों कि इतना प्यारा आगा देखिया आं तो कि दाइज देखिए द्दान्या पता उपर से डाल रहीं कि पड़ेखिए इसके इसकों का है सुबह मी बहुत ही अच्छे आ रहे हैं और यह देखिए तो पका हुआ था यह देखिए बहुत ही इजी तरीके से तूट गया यहाँ देखिए अब चेक कर सकते हैं यह देखिए इसको फ्रेंड हम अपकर देंगे बंद कि मेरा सब्जी हो चुका है तयार गया विश्क्वाप सर्व करने के लिए दूसरे बरतर में रिकाल लीजिए आज था प्रंगी अदिखिए शाखिए lado लिए अब प्रफ्षा पर फ्रेंगे यह देखिए पना हाई आप